इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे how to file the I T R with the form sixteen. जी हाँ, कि form sixteen के साथ में कैसे I T R file की जा सकती है, क्या क्या चीज़ें form sixteen में आपको देखनी चाहिए, क्योंकि आजकल form sixteen जो है और ट्वेंटी सिक्स जो ए एस होता है उसमें मिसमैच भी होता है, जिसकी वजह से I T R defective हो जाती है। तो उसका क्या रीज़न हो सकता है, कैसे कहाँ पे कौन सी चीज़ आपको डेटा जो है फिलअप करना पड़ता है, और कई बार आप form sixteen के बिना भी I T R को क्या प्रोसेस कर सकते हो, नहीं कर सकते, फाइल कर सकते, नहीं कर सकते, टैक्स रिजीम आपको कैसे पहचाननी है form sixteen के अंदर, आपके लिए कौन सी करेक्ट रिजीम हो सकती है। तो भाई ये सारी जानकारी ना एक ही वीडियो के अंदर मिलने वाली है, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। साथ में यार बताना चाहूँगा, अगर आप एक एक्सपर्ट के थ्रू यहाँ पे I T R filing कराना चाहते हैं, आप हमारे रिव्यूज़ चेक कर सकते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के अंदर आप फाइलिंग करा सकते हैं। लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ में हम लोगों ने अपना I T R filing के ऊपर प्रैक्टिकली जो एक मास्टर क्लास भी यहाँ पे कोर्स लॉन्च कर रखा है, जिसके अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप हर सेगमेंट की I T R filing यहाँ पे सिखा रहे हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो link in the description box. पहले बात कर लेते हैं क्या विदाउट form sixteen क्या I T R possible है, तो डेफिनेटली यहाँ पे पॉसिबल है। form sixteen देखिए एक सिंपल सा ना टैक्स कंप्यूटेशन होता है, जिसके अंदर आपकी सैलरी मेंशन होती है और कितना टी डी एस कटा है वो मेंशन होता है। अगर आपके पास में form sixteen नहीं है, या let suppose अगर आपका कोई टी डी एस नहीं करता, आप, आपकी ना छोटी सी कंपनी है, मान लो पंद्रह बीस हज़ार की भाई कैश के अंदर आपको सैलरी मिलती है, तो उस केस में भाई आप विदाउट form sixteen भी यहाँ पे प्रोसेस कर सकते हो। आप form twenty six A S के थ्रू प्रोसेस कर सकते हो। बस आपको इतना पता होना चाहिए कि मेरे को साल भर में कितनी यहाँ पे सैलरी जो है मेरे अकाउंट के अंदर या मेरे हाथ के अंदर या मेरे मतलब हाथ में मेरी कितनी सैलरी जो है बेसिकली मेरे को मिली है, बस आपको ये पता होना चाहिए अप्रैल से लेकर मार्च के बीच में। इसके अलावा भाई form sixteen के अंदर आजकल जो है new tax regime, old tax regime दोनों से यहाँ पे टैक्स आपको कई बार देखने को मिल जाता है। तो आपको पता कैसे लगेगा, तो देखो इसको पता करने का ना एक बड़ा ही सिंपल तरीका है। आप अपना form sixteen उठाओ, उसके अंदर पार्ट बी मिलेगा आपको, सैलरी वाला कॉलम देखना है। अब यहाँ पे देखो, अगर आप सैलरी के साथ में अगर आपको दिखता है कि यहाँ पे एच आर ए का बेनिफिट दिया हुआ है, सेक्शन टेन के अलाउंसेस वगैरह दे रखे हैं, ठीक है, इसके अलावा स्टैंडर्ड डिडक्शन हो गया, टैक्स ऑन एम्प्लॉयमेंट हो गया, प्रोफेशनल टैक्स हो गया, ए टी सी की डिडक्शन दे रखी है, तो आप सिंपल सा समझ जाओ कि भाई मेरा जो form sixteen है वो ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर यहाँ पे इशू हुआ है, और ओल्ड टैक्स रिजीम के अकॉर्डिंग मेरा जितना भी टैक्स बनता है वो टी डी एस मेरा काट के गवर्नमेंट को जमा करा दिया गया है। लेकिन वहीं पे अगर आपके form sixteen में ऐसा कुछ भी नहीं है, सीधा ग्रॉस सैलरी का अमाउंट दिया हुआ है, सभी जगह आपको जीरो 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 दिख रहा है, केवल आपको एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिली हुई है पचास हज़ार रुपये की, तो आप सिंपल सा समझ जाओ कि भाई आपका टी डी एस भी यहाँ पे कम कटा हुआ है और उसके साथ में आपका जो ये form sixteen है वो न्यू टैक्स रिजीम के अंदर इश्यू हो रखा है और उसी के अकॉर्डिंग आपका टैक्स कटा हुआ है। अब भाई रिजीम कैसे चूज करनी है वो भी मैं आप, आपको आगे जाके जो है लाइव सीधा दिखाऊंगा। इसके साथ में आपको एक और चीज़ चेक करनी है, जो form sixteen है उसके अंदर जो सैलरी है वो आपके फॉर्म छब्बीस ए एस के साथ में मैच होनी चाहिए और छब्बीस ए एस के साथ ही आपको I T R process करनी है। तो ए एस कैसे चेक करना है, आपको ऊपर ई फाइल में जाना है, लॉगिन करने के बाद में यहाँ पे आपको व्यू फॉर्म छब्बीस ए एस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं जो सैलरी यहाँ पे दी हुई है seven point three seven lakh की सैलरी, एग्जैक्ट वही सैलरी आपके फॉर्म सिक्सटीन के साथ में मैच होनी चाहिए। अगर ये मैच नहीं होती तो there is a possible chances कि आपको अरियर मिला है, लेकिन आपको अपनी फिर I T R filing के अंदर जो बेसिक सैलरी है वो आपको ये वाली नहीं डिक्लेयर करनी, आपको हमेशा इसी सैलरी के साथ में जाना है जो छब्बीस ए एस के अंदर आपको दिख रहा है। अब चलिए बात करते हैं कि भाई फाइलिंग कैसे करनी है। तो यहाँ पे आपको जो है income tax return, file income tax return option select करना है। यहाँ पे आपको चौबीस सौ पच्चीस सेलेक्ट कर लेना है। मोड आपका हमेशा ऑनलाइन रहेगा। कंटिन्यू बटन पे क्लिक कीजिए, स्टार्ट न्यू फाइलिंग बटन पे क्लिक कीजिए। स्टेटस हमेशा आपका इंडिविजुअल रहेगा। कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। फॉर्म चूज करने का बोलेगा तो नॉर्मली अगर आपकी सिर्फ सैलरी की इनकम है तो I T R one के साथ में जा सकते हो। बाकी अगर कैपिटल गेन वगैरह भी है तो फिर उसके बाद I T R to आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद में आपको simply let's get start button पे क्लिक करना है। रीजन पूछेगा क्यों I T R file करना चाहते हो, अदर ऑप्शन यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट करना है। कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो आप स्क्रीन के सामने देखेंगे कई सारे शेड्यूल आपके स्क्रीन के सामने खुल जाएंगे। आप एक एक शेड्यूल को हमें यहाँ पे कंफर्म करना है। शुरुआत करते हैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ। देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको nature of the employment select करना है। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यहाँ पे आपको स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑप्शन मिल जाएंगे। प्राइवेट एम्प्लॉय है तो सिंपली अदर्स रखिए। उसके बाद में नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलने वाला है कि आप न्यू टैक्स रिजीम को ऑप्ट आउट करना चाहते हैं। अब देखिए यहीं पे सारा गेम होता है कि आपको न्यू टैक्स रिजीम के साथ में जाना है या फिर ओल्ड टैक्स रिजीम के साथ में जाना है। तो यहाँ पे पता करने का क्या बेस्ट तरीका है कि पहले आपको जो है न्यू टैक्स रिजीम के अंदर ही अपनी ये I T R जो है ड्राफ्ट कर लेनी है, यानी कि I T R हम जो प्रिपेयर करेंगे न्यू टैक्स रिजीम के साथ में करेंगे। तो इस ऑप्शन को आपको हमेशा नो रखना है। तो एक बार पहले आप न्यू टैक्स रिजीम के अंदर I T R draft कर लीजिए। अगर आपका कोई टैक्स नहीं बनता है, टी डी एस का रिफंड आता है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसी के साथ में आप कंटिन्यू करिए। लेकिन let suppose उसमें अगर आपका ज़्यादा टैक्स बन रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, वापस अपना जनरल इन्फॉर्मेशन के अंदर आइए और इस ऑप्शन को आप येस कर सकते हैं। जी हाँ, तो अभी मैं आपको सीधा लाइव चेंज करके बताऊंगा प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली कि ये कैसे होगा। तो अभी हाल फिलहाल मैं इसको जो है नो रख देता हूँ। अब हमें यहाँ पे जाना है ग्रॉस टोटल इनकम वाले कॉलम के अंदर। यहाँ पे कई सारे क्वेश्चन पूछेगा, सभी को यहाँ पे आप स्किप कर दीजिएगा। अब शुरुआत करते हैं सैलरी के साथ में। तो देखिए फॉर्म सिक्सटीन अगर आपके पास में है तो आपको चीज़ें यहाँ पे प्रीफिल्ड मिलने वाली है। एडिट बटन पे सिंपली क्लिक करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको सैलरी प्रीफिल्ड मिल जाएगी। बाकी अगर नहीं दी गई है तो फॉर्म सिक्सटीन के अंदर आपको यहाँ पे जो बेसिक सैलरी के अंदर जितनी सैलरी दिखा रहा है उतनी सैलरी यहाँ पे सिंपली तरीके से आपको इंसर्ट करनी है। इसके अलावा अगर आपके फॉर्म सिक्सटीन के अंदर छब्बीस ए एस के साथ में वो मैच नहीं कर रहा है तो छब्बीस ए एस में भाई जो सैलरी दी गई है एग्जैक्ट सैलरी आपको वही यहाँ पे इंसर्ट करनी है, ध्यान रखिएगा। अगर उसमें मिसमैच आता है तो आपकी I T R जो है डिफेक्टिव बन जाएगी। तो यहाँ पे छब्बीस ए एस के साथ में जरूर मैच कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको वही अमाउंट इंसर्ट करना है। उसके बाद में जैसे आपका फॉर्म सिक्सटीन यहाँ पे ओल्ड टैक्स रिजीम में इशू हो रखा है, लेकिन हम लोग अभी I T R filing जो कर रहे हैं वो न्यू टैक्स रिजीम के अंदर कर रहे हैं, जहाँ पे आपको कोई भी अलाउंसेस वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, सभी को यहाँ पे आप डिलीट वगैरह कर दीजिएगा इन चीज़ों को। यहाँ पे कोई भी कोई आपको अलाउंसेस वगैरह नहीं मिलता है, तो सिर्फ स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है जो आपको बाय डिफॉल्ट मिल जाती है। तो सिंपली आपको इसको सेव करा देना है। तो भाई ये आपका फॉर्म सिक्सटीन यहाँ पे ऑलमोस्ट भाई फिलअप हो चुका, क्योंकि न्यू टैक्स में कोई भी आपको डिडक्शन नहीं मिलती। जैसे बताया सिर्फ पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन मिलती है, उसके अलावा कुछ नहीं मिलता है आपको। जी हाँ, तो नीचे आपको हाउस प्रॉपर्टी का कॉलम मिल जाएगा, अदर सोर्सेज का मिल जाएगा, आप अपना सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट हो गया, एफ डी का इंटरेस्ट वगैरह हो गया, ये चीज़ें इन कॉलम के अंदर आप एंटर कर सकते हैं। ये जैसे सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट हो गया, इसके अलावा ये एफ डी का इंटरेस्ट हो गया, तो ये चीज़ें आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे सिंपली इसको कंफर्म कर दूंगा और वापस यहाँ पे मैं अपना टोटल डिडक्शन के ऊपर आ जाता हूँ। डिडक्शन में जैसे बताया कि न्यू टैक्स हम लोगों ने सेलेक्ट कर रखी है, कोई यहाँ पे मेरे को बेनिफिट नहीं मिलेगा। इसके बाद में अगला कॉलम आपका टैक्स पेड का आता है, जहाँ पे आपका जितना टी डी एस कटा है वो आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सैलरी के अंदर आपका जितना भी टी डी एस कटा हुआ है, जितना आपका ग्रॉस इनकम है वो दिखाई देगा। हो सकता है कई बार ये अमाउंट यहाँ पे चेंजेस हो, तो इसको आप मैनुअली भी चेंज यहाँ पे एडिट वगैरह कर सकते हो। तो जो छब्बीस ए एस में है एग्जैक्ट उसके साथ में मैच करना चाहिए। इसके बाद में नीचे भाई टोटल टैक्स लायबिलिटी का कॉलम आ जाता है, और जैसे मैं बताया कि न्यू टैक्स हम लोगों ने सेलेक्ट कर रखी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सात लाख के नीचे इनकम है, तो कोई भी मेरा यहाँ पे टैक्स नहीं बन रहा। जबकि फॉर्म सिक्सटीन में अगर आप देखेंगे तो मेरा यहाँ पे जो है बाकायदा थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ का टी डी एस कटा हुआ है, क्योंकि form sixteen old tax regime के अंदर इशू हो रखा है। तो यहाँ पे मैं जैसे ही प्रोसीड करूंगा तो आप देख सकते हैं मैं पूरा बत्तीस हज़ार रुपये के रिफंड के लिए यहाँ पे एलिजिबल हूँ। तो इस तरह से अगर आपने एक बार के लिए न्यू टैक्स रिजीम अडॉप्ट कर ली, ठीक है, तो उसके बाद में आपने देखा कि I T R drafting आपने कर ली कि मुझे ठीक है टी डी एस का रिफंड मिल रहा है, मेरा कोई ज़्यादा खास टैक्स नहीं बन रहा है, तो आप न्यू टैक्स रिजीम के साथ में बाकायदा फाइल कर सकते हो। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर form sixteen old tax regime के अंदर इशू रखा है तो I T R filing आप न्यू टैक्स रिजीम में नहीं कर पाओगे, आप चेंज भी कर सकते हो और नेक्स्ट ईयर भी आप वाइस वर्सा कर सकते हो, तो उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। मान लो ऐसी सिचुएशन बनती है जहाँ पे न्यू टैक्स रिजीम में भी आपका अच्छा खासा टैक्स बन रहा है, अब आप चाहते हो, देखना चाहते हो कि भाई ओल्ड टैक्स रिजीम में मेरा कितना टैक्स बन रहा है डिडक्शन के साथ में, तो उसके लिए अगेन आपने जो इन्फॉर्मेशन डाली है आपको वापस पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आना है। तो यहाँ पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आने के बाद में ये आपने जो ऑप्शन नो कर रखा है ना, इस ऑप्शन को आप येस कर दीजिएगा। अब इससे क्या होगा, आप वापस जैसे ग्रॉस टोटल इनकम में जाएंगे तो यहाँ पे सैलरी वाले कॉलम के अंदर जैसे आप एडिट करेंगे तो यहाँ पे बेसिक सैलरी आपकी ऑलरेडी डली हुई है, लेकिन उसी के साथ में जैसे कि मान लीजिए फॉर्म सिक्सटीन में हमने देखा कि इनको यहाँ पे एच आर ए का बेनिफिट मिला हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे बाकायदा जो है आप हाउस रेंट का जो एच आर ए का बेनिफिट होता है, एल टी का बेनिफिट होता है, सेक्शन टेन के जितने बेनिफिट होते हैं वो आप यहाँ पे क्लेम कर पाएंगे। इसी के साथ में अगर आपका प्रोफेशनल टैक्स डिडक्ट हो रखा है तो वो भी आप यहाँ पे बाकायदा इंसर्ट कर सकते हैं। यानी जो ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर जो आपको सारी डिडक्शन मिलती है वो सब आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपको क्या करना है, फॉर्म सिक्सटीन के अंदर जो जो फिगर्स दिए हुए हैं एग्जैक्ट वही फिगर्स आपको उन कॉलम्स के अंदर यहाँ पे इंसर्ट करने हैं। सेक्शन टेन के कॉलम में यहाँ पे आपको ये अलाउंसेस के कॉलम मिल जाएंगे, तो वहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हैं।
बाकी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ पे एक एनी अदर का भी कॉलम है जिसके अंदर आप अपना H R A, L T A या जो भी आपका अलाउंसेस जो आपको समझ में नहीं आ रहा फॉर्म सिक्सटीन के अंदर, वो अलाउंसेस यहाँ पे आप क्लेम कर सकते हो। तो जैसे हम लोगों ने ओल्ड टैक्स रिजीम चूज कर रखी है, तो अब आप देखोगे टोटल डिडक्शन वाले कॉलम के अंदर, जैसे कि यहाँ पे फॉर्म सिक्सटीन के अंदर एटी सी के अंदर हमारा यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार रुपये का डिडक्शन हमें दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको प्रीफिल्ड डेटा मिल जाएगा। बाकी आप फिल वगैरह भी कर सकते हैं एटी सी के अंदर। एटी डी वगैरह हो गया, वहाँ पे आप फिलअप कर सकते हैं कि जैसे आपके फॉर्म सिक्सटीन के अंदर फोर वन सेवन फाइव का डिडक्शन अलाउ है तो उतना डिडक्शन आप यहाँ पे जो है बाकायदा क्लेम कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे मैंने फोर वन सेवन फाइव का यहाँ पे मैंने डिडक्शन क्लेम कर लिया। तो इस तरह से एग्जैक्ट हम लोगों ने जैसे न्यू टैक्स रिजीम के अंदर I T R prepare की फॉर्म सिक्सटीन के साथ, वैसे एग्जैक्ट तरीका है फॉर्म सिक्सटीन के साथ में आप ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर भी जा सकते हैं। तो इससे भाई आपको आइडिया ये लग जाता है, आप देख सकते हैं टैक्स पेड के अंदर भी उतना ही अमाउंट आ रहा है, टोटल टैक्स लाइबिलिटी भी उतनी आ रही है, क्योंकि फॉर्म सिक्सटीन में टी डी एस भी उतना कटा हुआ है। तो बेसिकली यहाँ पे फॉर्म सिक्सटीन के साथ में भी आप फिलअप कर सकते हैं और न्यू टैक्स में भी आप चेक कर सकते हैं कि किस में मेरा कम टैक्स बन रहा है। तो जहाँ पे भी आपका ऑब्वियसली बात है कम टैक्स बन रहा है, उसी रीजन के साथ में आप आगे जो है प्रोसीड कर सकते हो। बाकी गाइस अगर मैं बिना फॉर्म सिक्सटीन के बात करूँ, let's suppose आपके पास बिल्कुल भी फॉर्म सिक्सटीन नहीं है, तो आपको सिंपल सा काम करना है, ट्वेंटी सिक्स ए एस में चेक कर लीजिए कोई आ, आपका सैलरी का टी डी एस वगैरह तो नहीं कटा हुआ। अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो जितना भी आपको जो है कैश इन हैंड मिलता है सैलरी के रूप में पूरे साल भर के अंदर, वो उतना अमाउंट आप इस वाले कॉलम के अंदर यहाँ पे सिंपली तरीके से इंसर्ट कर सकते हो। गाइस अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि फॉर्म सिक्सटीन के साथ में कैसे प्रोसेस करना है, विदाउट फॉर्म सिक्सटीन भी आप कैसे प्रोसेस कर सकते हो, कौन सी रिजीम आपके लिए ज़्यादा बेटर है, आप कैसे चेक कर सकते हो। पहले आपको न्यू में ड्राफ्ट करनी है, ओल्ड में करनी है, कंपैरिजन करना है, उसके बाद में आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग प्रोसीड कर सकते हो। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. आप लोगों के डाउट्स कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। प्लस सर्विस लेना चाहते हैं तो contact to us, link in the description box. Thank you guys, thank you very much.